तमिलनाडु कृषि विश्वविद्यालय ने भारी बारिश के कारण कम फसल क्षेत्र और कम आवक का हवाला देते हुए मूंगफली की कीमतों में 8085 प्रति किलोग्राम तक की बढ़ोतरी की भविष्यवाणी की है। तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक के मौजूदा स्रोतों के साथ इस महत्वपूर्ण तिलहन बाजार में रणनीतिक बुआई निर्णयों के लिए किसानों को सलाह महत्वपूर्ण है। तमिलनाडु कृषि विश्वविद्यालय की मूल्य पूर्वानुमान योजना कम फसल क्षेत्र और भारी वर्षा के कारण प्रमुख राज्यों से कम आवक के कारण मूंगफली की कीमतों में वृद्धि की भविष्यवाणी करती है। टिंडीवन रेगुलेटेड मार्केट के 16 साल के ऐतिहासिक मूल्य विश्लेषण के आधार पर फसल के दौरान गुणवत्ता वाली मूंगफली की फार्मगेट कीमत लगभग 8085 प्रति किलोग्राम होने का अनुमान है। किसानों को सलाह दी जाती है कि वे मूंगफली की कीमतों में होने वाली तेजी को ध्यान में रखते हुए मूंगफली की बुवाई का निर्णय ले। वर्तमान में मूंगफली की आवक तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक से बताई गई है। प्रमुख उत्पादक राज्यों में भारी वर्षा के कारण मूंगफली की खेती की मात्रा और क्षेत्र सीमित है। मूंगफली एक प्रमुख तिलहन फसल के रूप में भारत में महत्वपूर्ण महत्व रखती है। क्षेत्रफल के मामले में पहले स्थान पर और वैश्विक स्तर पर उत्पादन में दूसरे स्थान पर है। चीन, नाइजीरिया, अमेरिका, सूडान और सेनेगल भी वैश्विक मूंगफली उत्पादन में प्रमुखता से शामिल हैं। फसल पूर्वानुमान समन्वय केंद्र का अनुमान है कि मूंगफली की खेती का क्षेत्र 2022 से 23 में 45.53 लाख हेक्टेयर से घटकर 2023 से 24 में 43.91 लाख हेक्टेयर हो जाएगा। मौसम। प्रमुख मूंगफली उत्पादक राज्य तमिलनाडु ने 2021 से 22 में 3.72 लाख हेक्टेयर क्षेत्र को कवर करते हुए 10.47 लाख टन मूंगफली उत्पादन में योगदान दिया। प्रमुख जिलों में तिरुवन्नामलाई, विल्लुपुरम, वेल्लोर, कांचीपुरम, तिरुवल्लूर, कुड्डालोर, नमक्कल, कृष्णागिरी, सलेम और धर्मपुरी शामिल हैं। Bureau report, market times TV.